हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके प्यारे YouTube channel study with mushahid में। कैसे हैं आप सभी लोग? आई विश बहुत अच्छे हों और अच्छे से अपनी स्टडी और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे हो। कैसी चल रही है आप लोगों की स्टडी? कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है किसी भी चीज़ में? अगर कोई भी प्रॉब्लम हो रही हो किसी भी सब्जेक्ट में या किसी भी चीज़ में तो जो है आप लोग बता सकते हैं, मतलब मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आप लोगों को जो है उस पर, उस टॉपिक पे बात कर लेंगे हम लोग, ठीक है। आज मैं जो हूँ आपके लिए modern history के क्वेश्चंस लेके आई हूँ और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यूनिट है ये, और इसको आप लोग बहुत ही ज़्यादा ध्यान से जो है वो अच्छे से पढ़िएगा। और ये भी बताइएगा कि जो पिछली वीडियोस रही हैं पॉलिटी की और इसके mcqs modern history के कैसे रहे, कैसे लगे आप लोगों को, ठीक है। प्लीज़ फीडबैक देते रहिए, ठीक है। तो आज हम सबसे पहले देखते हैं ये कि मायने ये नहीं रखता है कि आपके पास कितना ज्ञान है, ठीक है, मायने ये रखता है कि आप उस ज्ञान से कितने कामयाब हैं। मान लीजिए आपके पास जो है वो नॉलेज है, बहुत नॉलेज है, लेकिन आप उसका कुछ यूज़ ही नहीं कर रहे हैं, तो वो किस काम की है? किसी काम की भी नहीं है। अब एक दूसरा बंदा है जिसके पास नॉलेज तो बहुत कम है, ठीक है, लेकिन उस नॉलेज का वो बहुत ही अच्छे से यूज़ कर रहा है, ठीक। तो क्या हुआ कि जिसके पास अगर वो अपनी कम नॉलेज का यूज़ कर रहा है तो कहीं ना कहीं उसे एक्सपीरियंस होता जाएगा और उसकी जो मेंटल जो सिचुएशन है या स्थिति है वो और ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। लेकिन एक ये बंदा जिसके पास नॉलेज तो बहुत सारी है, ठीक, लेकिन वो उसका यूज़ ही नहीं करता है, तो वो उसको जो है वो रखे बैठा हुआ है, ठीक है, तो क्या हुआ, उसको कोई फ़ायदा नहीं है उतनी नॉलेज का, ठीक है। इसीलिए ये बोला गया है कि मायने ये नहीं रखता कि आपके पास ज्ञान कितना है, मायने ये रखता है कि आप उस ज्ञान से कितने कामयाब हैं, ठीक है। हम मान लीजिए दो बंदे ले लेते हैं, एक तो हो गया आपका बीटेक किया हुआ, एक हो गया आपका जो है वो जीटीआई किया हुआ है, ठीक है। तो बीटेक वाले ने बीटेक किया है, अच्छी बात है, ठीक है, वो बहुत अच्छा मतलब जो है वो इंजीनियरिंग का है, बट अगर उसे जॉब नहीं मिलती है वो और घर में वो वेट करता रहता है कि हाँ मुझे बहुत बड़ी जॉब चाहिए, ये है वो है, तो वो उसके किसी यूज़ का नहीं है। एक वही जीटीआई वाला बंदा अगर उसे उसके कोर्स के अकॉर्डिंग ही जो है डिप्लोमा के अकॉर्डिंग एक छोटी सी जॉब मिल जाती है और आफ्टर दैन वो एक अपने एक्सपीरियंस के थ्रू वो आगे बढ़ता चला जाता है, तो उसका जो है वो ज़्यादा कामयाब है कोर्स, ठीक है। मेरे कहने का मतलब सिर्फ यही है कि आप भले ही थोड़ा पढ़िए, ठीक है, लेकिन जो चीज़ पढ़िए उसको ऐसे पढ़िए कि अगर आपके एग्ज़ाम में वो चीज़ आए तो आपकी वो चीज़ करेक्ट होनी चाहिए, वहाँ पे आप फेल नहीं होने चाहिए, ठीक है। मान लीजिए मैंने आपको कोई भी यूनिट पढ़ाई, इतने सारे क्वेश्चंस पढ़ाए, अब आप इनका बार बार रिवीजन नहीं करेंगे तो उसमें क्या होगा कि आप कहीं ना कहीं उन चीज़ों को मिस कर जाएंगे। एग्ज़ाम में उनके चार ऑप्शंस दिए होंगे, आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि अरे यार दो क्वेश्चंस हैं, इसमें मैं किसे टिक करूँ किसे नहीं करूँ, इसमें कौन सा सही होगा, कौन ए बी सी, ठीक है। तो जब तक आप रिवाइज़ नहीं करेंगे चीज़ों को जो है अच्छे से आपके माइंड जो है वो रिकॉल अच्छे से नहीं कर पाएगा एग्ज़ाम में बैठ के, ठीक है? तो भले ही आप कम पढ़िए, उतना पढ़िए जितना जो है आप अच्छे से समझ पाएँ और आप उसको यूटिलाइज़ कर पाएँ, ठीक है? तो हम अपने यूनिट को जो है शुरू करते हैं और कोई भी प्रॉब्लम हो किसी भी तरीके की आप लोग जो है वो बता सकते हैं। ये आपकी बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है ये एक यूनिट है 1857 की क्रांति, ठीक है। इसको जो है वो कई नामों से पुकारा जाता है, जैसे कि प्रथम सिपाही विद्रोह, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, ठीक है, इस टाइप के जो है बहुत सारे नामों से इसको जाना जाता है। और ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है हमारे उसका, इससे काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं और बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो इस यूनिट को जो है वो ये कम से कम दो से तीन यूनिट जो है वीडियोस में कंप्लीट हो जाएगी ये यूनिट। तो इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों को जो है वो कराऊँगी, आप लोग जो है उसको बहुत ध्यान से बहुत अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है। आइए क्वेश्चन देखते हैं अब हम लोग। अंग्रेजी सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड रॉयल राइफल कब शामिल की गई थी? ऑप्शन ए नवंबर 1856, ऑप्शन बी दिसंबर 1856, ऑप्शन सी जनवरी अठारह सौ सत्तावन, ऑप्शन डी फरवरी अठारह सौ सत्तावन। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी दिसंबर 1856, ठीक है। दिसंबर 1856 में जो है वो सरकार ने पुराने लोहे वाली बंदूक जो थी, यानी कि जिनको ब्राउन बेस बोला जाता था, उनके स्थान पर नवीन एनफील्ड राइफल का प्रयोग करने का जो है निर्णय लिया था, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तात्कालिक कारण क्या था? देखिए इसकी दो चीज़ें थीं, एक तो तात्कालिक कारण कि उस समय परिस्थितियां क्या बनी या क्या हुई, और एक भूतपूर्व कारण जो कई सालों से जो है वो अंग्रेज भारतीयों का शोषण किए जा रहे थे, ठीक है। उसमें कृषि से लेके अत्याचार, भ्रष्टाचार सब कुछ था, ठीक, लेकिन तात्कालिक कारण क्या था? आइए देखते हैं question. Option A Lord Dalhousie की हड़प नीति, ऑप्शन बी अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह, ऑप्शन सी सैनिक असंतोष, ऑप्शन डी भारत का आर्थिक शोषण। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, ठीक है, अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह। उसमें ये कहा गया था कि अठारह सौ सत्तावन में जो है बंगाल सेना में ये अफवाह फैल गई थी कि चर्बी वाले कारतूस में जो है गाय और सुअर की चर्बी है, ठीक है। जो आपने पिछला क्वेश्चन देखा कि इसमें मतलब कारतूस एनफील्ड, ठीक, चर्बी वाले, कि इस क्या फैला इसमें कि इसमें सुअर और गाय की चर्बी है। अब उसमें क्या है कि हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्मों को जो है कहीं ना कहीं इससे जो है विरोध उत्पन्न हुआ था, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, अंग्रेजों का धर्म में संदेह आया, तो तात्कालिक कारण जो था वो ये था। अच्छा, भूतपूर्व कारण की अगर हम बात करें तो उसमें तो इनकी नीतियाँ थीं, इनके अत्याचार थे, भ्रष्टाचार था, बहुत सारे कारण थे, ठीक है, कि किस तरीके से ये जनता को जो है मतलब जनता में बहुत ज़्यादा रोष हो गया था, ठीक। तो ये जब तात्कालिक कारण बना कि उन्होंने धर्म में जब हस्तक्षेप किया तो जो जनता थी उसके सहनशीलता खत्म हो गई, ठीक है। इसलिए जो है इसका तात्कालिक कारण धर्म में हस्तक्षेप का संदेह, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मंगल पांडे की घटना हुई थी, ठीक है, मंगल पांडे की घटना हुई थी। ऑप्शन ए मेरठ में, ऑप्शन बी बैरकपुर में, ऑप्शन सी अंबाला में, ऑप्शन डी लखनऊ में। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बैरकपुर में, ठीक है। अब मैं कुछ बोल रही हूँ उसके ध्यान रखिएगा। 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर में जो है सैनिकों ने चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग करने से इनकार कर दिया था। कौन से चर्बी वाले कारतूस? जिसकी हमने फर्स्ट क्वेश्चन पे बात की थी, एनफील्ड राइफल, ठीक है। उसमें कौन से कारतूस यूज होते थे? चर्बी वाले, ठीक, जिसमें सुअर और गाय दोनों की चर्बी होने का मतलब लोगों को शक था या अफवाह फैल गई थी, ठीक है। उन्होंने क्या इनकार कर दिया था। और मंगल पांडे ने क्या किया था इसमें, उसके जो अपने एजुडेंट था उन पे आक्रमण करके उनकी हत्या कर दी, ठीक। अंग्रेजों द्वारा चौंतीसवीं एन आई रेजिमेंट भंग कर दी गई और अपराधियों को दंड दिया गया। तो इसमें क्या है, चौंतीसवीं, ठीक है, थर्टी फोर्थ एन आई रेजिमेंट। इसका ध्यान रखिएगा कहाँ से, बैरकपुर, ये कहाँ है, मेरठ में, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? ऑप्शन ए जनाक्रोश, ऑप्शन बी सैनिक असंतोष, ऑप्शन सी ईसाई मिशनरी का प्रबंध, ऑप्शन डी ब्रिटिश साम्राज्य की नीति। इसका सही आंसर क्या होना चाहिए? ऑप्शन डी ब्रिटिश साम्राज्य की नीति, ठीक। प्रमुख, क्योंकि उनकी नीतियां थी पहले जिस तरीके की थी लोग बर्दाश्त करते आए, लेकिन जब वो धर्म पर बात आई तो जो है वो लोगों का सब्र का बांध टूट गया, ठीक है। जहाँ पर भी समझ में नहीं आए कोई भी लाइन, कोई भी वर्ड, कुछ भी, तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करें करके बताइए, मैं जो है उस चीज़ को क्लियर करूँगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुई थी? Option A Lucknow, option B Jhansi, option C Meerut, option D Kanpur. इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन सी मेरठ। बैरकपुर कहाँ था? मेरठ में, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रारंभ कब हुआ था? दस मई अठारह सौ सत्तावन, कहाँ से? मेरठ में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना थी। ऑप्शन ए कानपुर में विद्रोह और नाना साहब का नेतृत्व संभालना, ऑप्शन बी बेगम हजरत महल द्वारा अवध का नेतृत्व, ऑप्शन सी सैनिकों का दिल्ली के लाल किले में ऑप्शन सी सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना, ऑप्शन डी झांसी की रानी का विद्रोह। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पे पहुंचना, ठीक है। इसमें क्या अठारह सौ सत्तावन में जब दिल्ली में मेरठ से आए, दिल्ली में मेरठ आए, ठीक है, तो सिपाहियों के दस्ते ने जो है वो मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय जो थे आ, से अपील की थी कि सम्राट इन सिपाहियों का नेतृत्व स्वीकार करें। मतलब क्या वहाँ से विद्रोह करके जब ये दिल्ली पहुँचे तो इन्होंने क्या कहा कि बहादुर शाह द्वितीय जो मुगल सम्राट थे कि आप हम लोगों का नेतृत्व करिए, ठीक है। और सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना जो थी वो पहली घटना थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का प्रतीक था, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ये कई बार आ भी चुका है एग्जाम में, ठीक। तो इसका सही ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए कमल और रोटी, ऑप्शन बी बाज, ऑप्शन सी रुमाल, ऑप्शन डी दो तलवारें, ठीक है। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए कमल और रोटी, यानी कि अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का प्रतीक जो था वो क्या था, कमल और रोटी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन के संग्राम के निम्नलिखित केंद्रों में से सबसे पहले अंग्रेजों ने किसे पुनः अधिकृत किया था? पुनः अधिकृत मतलब अंग्रेजों ने सबसे पहले किसको अपने अधिकार में लिया था दोबारा? Option A Jhansi, option B Meerut, option D Delhi, option D Kanpur, ठीक। इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन सी दिल्ली, ठीक। कब लिया था, सॉरी कब लिया था इसको? वही अठारह सौ सत्तावन अंग्रेजों ने दिल्ली पुनः स्थापित कर ली थी। इसको किसने की थी? कैप्टन निकोलसन ने, ठीक है। ध्यान रखिएगा इसमें कैप्टन निकोलसन जो है इसमें इम्पोर्टेंट है। तीन महीने के भीतर उन्होंने इसको ले लिया था। मई से शुरू हुआ था, दस मई मैंने आपको बताया था अभी, ठीक। मई से शुरू होके अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, मतलब तीन चार महीने के बाद जो इन्होंने इसको अपने कंट्रोल में ले लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली, ठीक है, जन्मस्थली। Option A Agra, option B Jhansi, option C Varanasi, option D Vrindavan. इसका सही आंसर है ऑप्शन सी वाराणसी। इनका जन्म कहाँ हुआ था? वाराणसी में, ठीक। कब हुआ था? अठारह सौ पैंतीस में, ठीक है। गोलाधर में हुआ था इनका, या जो कि वाराणसी मतलब अब वाराणसी बोला जाता है, तब इसका नाम जो है वो गोलाधर था। इनके पिता का नाम क्या था ये आप तो आप लोगों को पता होगा, मोरो पंत, ठीक है, जो झांसी के महाराजा के जो है वो गंगाधर राव के दरबार में गए थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम।
अठारह सत्तावन के बरेली विद्रोह के नेता कौन थे? बरेली में जो विद्रोह हुआ था तो उसका नेतृत्व किसने किया था? ठीक, option A Khan Bahadur, option B Kunwar Singh, option option C Maulvi Ahmad Shah, option D Birjis Qadar. इसका सही आंसर है ऑप्शन ए खान बहादुर। ठीक है, बरेली के रोहिलखंड के जो हैं वो भूतपूर्व शासक के उत्तराधिकारी थे खान बहादुर, जिन्होंने जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में नेतृत्व किया था। कहाँ से? बरेली से। ठीक है, शुरू में इनकी कोई दिलचस्पी नहीं थी, किंतु विद्रोह की लहर जब फैली तो इन्होंने खुद ही प्रशासन संभाल लिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ स्थित है? Option A Mandla, option B Mandu, option D Jabalpur, option D Gwalior. ठीक है, इसका सही आंसर है ऑप्शन डी ग्वालियर। ग्वालियर कहाँ है? एमपी में, यानी कि मध्य प्रदेश में। महारानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ हुआ था? वाराणसी में। और इनकी मृत्यु कहाँ हुई थी? ग्वालियर में। तो इनकी समाधि कहाँ बनी हुई है? ग्वालियर, यानी कि मध्य प्रदेश में। रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में सामना करना पड़ा। ठीक, option A Hugh Rose, option B Gough, option C Neill, option D Havelock. इसका सही आंसर है ऑप्शन ए ह्यूरोज। ठीक, रानी लक्ष्मीबाई झांसी, जो रानी लक्ष्मीबाई थी ये झांसी के अंतिम मराठा जो है राजा गंगाधर राव की विधवा थी ये। ठीक, इनकी चौदह वर्ष की उम्र में, ठीक है, शादी हो गई थी महाराजा गंगाधर राव से। ठीक, इनका कोई उत्तराधिकारी उत्तराधिकारी था नहीं। ठीक, जो है राजा की मृत्यु पहले हो गई थी। ठीक, तब जो है जो डलहौजी की व्यापक नीति थी, हड़प सिद्धांत जो था अठारह सौ तिरपन में इसने क्या किया था, जो है वो ब्रिटिश साम्राज्य में झांसी को मिला लिया था। ठीक, तो इनका भी विद्रोह का एक रीज़न यही था, ठीक, अंग्रेज़ों के विरोध में जो इन्होंने किया था। और इनकी मृत्यु कब हुई है? अठारह सौ अट्ठावन में इन्हें वीरगति प्राप्त हुई है। इनके बारे में जो है वो ह्यूरोज ने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है वो बात कही है थी, इसको याद रखिए कि भारतीय विद्रोहियों में यहाँ सोई हुई आ, हुई औरत अकेले, मतलब ऐसे बोलना चाहिए, हीरोज ने ये कहा था मेनली शब्द कि इकलौती ऐसी मर्द थी रानी लक्ष्मीबाई को, मतलब ये औरत थी लेकिन उन्होंने इनको मर्द के उसमें मतलब बहुत अच्छे से ये लड़ी थी।
ठीक है? भारतीय विद्रोहियों में यहाँ सोई हुई औरत अकेली मर्द है ये, रानी लक्ष्मीबाई के लिए उन्होंने बोला था। तो फ़िलहाल जो है हम यहीं जो है अपनी वीडियो को मैं रोकती हूँ और आगे क्वेश्चंस जो हैं वो नेक्स्ट वीडियो में लेकर आती हूँ। आप लोग बताइएगा कैसे लगे आपको क्वेश्चंस। और आप अगर देखेंगे कि पिछले सालों के उठा के पेपर तो आपको कहीं ना कहीं जो है वो इस टाइप के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। और आप लोग इनसे तैयारी कीजिए अच्छे से और बताइए आपको कैसा लग रहा है और क्या चीज़ मैं इसमें इम्प्रूव करूँ, ठीक है? तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सपोर्ट करिए, ठीक? चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए। अगर आपको नहीं पसंद आ रही है तो आप वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं। बस एक कमेंट छोड़ दीजिएगा, लिख दीजिएगा कि हाँ भाई आपने डिसलाइक क्यों किया, आप बता दीजिए, जिससे हम वो जो है उस चीज़ में इम्प्रूव कर पाएँ, ठीक है? बाकी नेक्स्ट वीडियो लेके हम नेक्स्ट टाइम फिर से आते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।